हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप जानते हैं कि Gurgaon में पहले सिर्फ एक girls government college हुआ करता था, लेकिन अब sector 52 में भी एक girls government college और बन गया है। तो इससे sector 14 girls government college का लोड काफ़ी कम हो जाने वाला है। लेकिन जितनी भी आप फीमेल स्टूडेंट्स हैं, एक बात का ध्यान रखें, दोनों ही कॉलेजेस को सुरक्षा के माध्यम से बनाया गया है, लेकिन फिर भी दोनों कॉलेजेस के अंदर कुछ ना कुछ कंपेयर तो है ही। कौन सा कॉलेज आपके लिए बेस्ट रहेगा, किस कॉलेज में क्या कोर्सेज हैं, क्या हम कंपैरिजन बना सकते हैं इन कॉलेज का, तो पूरी जानकारी हम आपको देंगे, बने रहिए हमारे साथ में। तो सेशन रहेगा फिलहाल 2023-24। अब बात करें कि क्या है sector 52 girls government college की न्यूज़ और कितना ज़्यादा अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर ये लोग बना चुके हैं, इसके लिए हम आज की न्यूज़ पे चलते हैं। स्कूल पास करने के बाद छात्राएं उच्च शिक्षा के लिए सुरक्षा और सुविधा को देखते हुए महिला महाविद्यालयों को ही प्राथमिकता देती हैं। अब से पहले छात्राएं केवल राजकीय महिला महाविद्यालय sector 14 में ही प्रवेश के लिए प्राथमिकता देती थी, लेकिन अब छात्राओं को एक नया विकल्प मिल चुका है जो कि है sector 52 girls government college. हाल ही में महाविद्यालय का भवन खुद का बनकर तैयार हो गया है। देखिए मतलब क्या है, मतलब ये है कि इससे पहले अभी इसमें पढ़ाई तो चल रही थी, लेकिन भवन इसका अंडर कंस्ट्रक्शन था। पास ही में एक सरकारी स्कूल बना हुआ था जिसके अंदर क्लासेस लगती थी, लेकिन इस बार से इस कॉलेज को प्रॉपर तरीके से ओपन कर दिया गया है। इस भवन में 19 कमरे हैं और हॉस्टल के लिए ज़मीन प्रस्तावित है। तो अब वो स्टूडेंट्स इस बात का खास ध्यान रखें जो कि फ्रेशली इसमें एडमिशन लेने वाली हैं, जो कि Gurgaon के बाहर की स्टूडेंट्स हैं, यानी कि जो कि Gurgaon की पर्टिकुलर रहने वाली नहीं है, जो कि हॉस्टल में रहकर पढ़ाई करने वाली हैं। इसमें देखिए न्यूज़ में लिखा हुआ है, जल्द ही यहाँ पर छात्राओं को हॉस्टल की भी सुविधा मिल पाएगी, लेकिन अभी तक इनका हॉस्टल कम्प्लीटली रेडी नहीं है। तो शायद 2023 के अंदर इनका हॉस्टल रेडी ना हो पाए, स्टार्ट ना हो पाए। तो स्टूडेंट्स पहले चेक कर लें कि हॉस्टल फैसिलिटी कम्प्लीटली अवेलेबल है इसमें या नहीं। देन फिर अगर नहीं है तो sector 14 की तरफ ही रुख करें। अगर इसके अंदर एडमिशन लिया आपने तो हो सकता है फिर आपको गर्ल्स पीजी वगैरह लेकर रहना पड़े। Sector 14 girls government college की तरह ही यहाँ पर एक प्लेसमेंट सेल भी बनाया गया है और वुमेन सेल भी इसमें बनाया गया है। अब चेक करते हैं कि इसमें कौन-कौन से कोर्स और कौन-कौन सी सीटें हैं। महाविद्यालय में स्नातक कोर्स ही है, यानी कि ओनली ग्रेजुएशन के कोर्सेज हैं इसमें। इसमें बीए बीकॉम में 160 सीटें हैं। बीए कोर्स में राजनीतिक विज्ञान यानी कि पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, भूगोल यानी कि ज्योग्राफी, हिंदी, इंग्लिश विषयों के विकल्प हैं। उच्चतर शिक्षा विभाग से मेडिकल और नॉन मेडिकल कोर्स की मांग की गई है। इसके अलावा बीकॉम में सीटें बढ़ाने की भी मांग की गई थी, यानी कि जो साइंस के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मेडिकल और नॉन मेडिकल की अभी तक इसमें कोई फैसिलिटी नहीं है।
अभी तक इस कॉलेज में ज्योग्राफी की लैब भी रेडी नहीं है। भूगोल लैब बनाने के लिए उच्चतर शिक्षा विभाग से ग्रांट की मांग की हुई है। एक और इस कॉलेज के लिए थोड़ा सा माइनस पॉइंट है, महाविद्यालय के पास बस स्टॉप बनाने के लिए भी प्रशासन को पत्र लिखा हुआ है, लेकिन अभी तक अप्रूवल नहीं आया है। अभी कितने स्टूडेंट्स यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं? 600 से अधिक विद्यार्थी कर रहे हैं पढ़ाई। चार साल पहले खोले इस महाविद्यालय में वर्तमान में 600 विद्यार्थी, यानी कि अप्रोक्स 600 विद्यार्थी इसमें पढ़ाई कर रहे हैं। आने वाले समय पे कोर्स और सीटें बढ़ाई जाएंगी। जैसे जैसे कॉलेज बढ़ेगा, जैसे जैसे कॉलेज के अंदर चीज़ें बढ़ेंगी, उसी हिसाब से फैसिलिटीज़ बढ़ती रहेंगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस कॉलेज के अंदर सीसीटीवी कैमरे काफ़ी ज़्यादा लगाए हुए हैं, तो सुरक्षा का काफ़ी इसके अंदर ध्यान रखा गया है। तो जो स्टूडेंट्स एटलीस्ट Gurgaon में ही रहती हैं उनके लिए तो काफ़ी अच्छा विकल्प है, वो तो इसके अंदर एडमिशन ले सकती हैं। लेकिन जो स्टूडेंट्स बाहर से अप्लाई कर रही हैं वो कोशिश करें कि sector 14 girls government college को प्राथमिकता दें, बिकॉज उनके पास में एक बहुत ही अच्छा हॉस्टल है, काफ़ी अच्छा वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर है। अगर इस कॉलेज में आप एडमिशन लेते हैं तो हो सकता है कि आपको नॉर्मल पीजी में रहना पड़े। पीजी Gurgaon के अंदर गर्ल्स के लिए काफ़ी महंगे रहते हैं, तो पढ़ाई आपकी थोड़ी सी महंगी पड़ जाएगी। तो ये था अभी तक का रिव्यू। जैसे ही हरियाणा कॉलेज के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी एडमिशन्स के बारे में, हम आपको बताते रहेंगे। फिलहाल आपको पता ही चल चुका है कि 17 जून से इसकी प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है। 17 जून से एडमिशन्स ऑनलाइन स्टार्ट हो चुके हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।